कि हालो फ्रेंड्स वेल्कम टो अलेश्टरी टॉंटिफोर निटू सैवन आज ही जो हमारे कोश्चन है पारलेमेंटर सिस्टम से संबंदित हैं तो विदाउट ब्रेस्टिंग टाइम इस्टार्ट करते हैं कौन राष्ट्पति के आकस्मिक मृत्तिव के कारण राष्ट्पत का कारभार जमालता है तो इसकांसर है वाइस प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट यह लिखा है कॉंस्टिशन के अनुच्छेद 65 में आर्टिकल 65 में यह लिखा हुआ है और मोहम्मद हिदायत तुल्ला मोहम्मद हिदायत तुल्ला वाइस प्रेसिडेंट थे हिदायत तुल्ला इन्हों ने राष्पति का कारवार समाल ला था लिखनों निम्न में से किसे महाभयोकी प्रकृरी दौरा पत से हटाया जा सकता है तुम आपी प्रकृरी लगा जयती है रास्पति पर कर पर रास्पति पर इससे पहले वाली वीडियो में wiped आ चुका काफी और अलगले भासाओं में लेंगोज को चिंज करके अब आप सोच रहोंगे प्रेजडेंट का इसमें कुश्चन क्यों है क्योंकि पार्लेमेंटर सिस्टम तीन चीज़ों होना है प्रेजडेंट राजसभा एंड लोगसभा इन तीनों के मिलाके बनता है हमारा प यह लिखा है कॉंस्तिशन के आर्टिकल एटी में अनुच्वी तस्वी में यह लिखा हुआ है कि कोई भी व्यक्ति जो लिट्रेचर साइन्स आर्ट या फिर सोशल सर्विस सोशल सर्विस इन में से कोई व्यक्ति अच्छा काम करता है तो आर्टिकल 80 के नुसार कोई भी 12 मेंबर को राश्पती राजसवा का मेंबर बना सकता है निम्न में से कौन सा वाक्य सही है पहला स्रिट्मेंट राश्पती अपना स्तीफा लोगसवा के स्पीकर को सौपता है दूसरा राश्पती अपना स्तीफा उपर राश्पती को सौपता है तीसरा राश्पती अपना स्तीफा न्याइधीस को सौपता है चौथा ओप्शन राश्पती अपना स्तीफा परधान मंत्री को सौपता है तो राश्पती अपना स्तीफा उपर राश्पती को सौपता है ध्यान दीजिए गई शीच कहा हूं कि मम्न में से कौन सा वाक्य सही है उपर राजपती राज़्य के विधान परिशत को भंग कर सकता है नहीं राज्य पाल राज्य की विधान सभा को भंग कर सकता है हाई सही ये बाकिय आप्शन देख लेते हैं लोग सभा के स्पीकर लोग सभा को भंग कर सकता है नहीं लोग सभा को भंग करने का दिकार राश्पती को है राश्पती राज्य सभा को भंग कर सकता है राश्पती राज अंसर सही है राज पाल राज की विदान सभा को भंग कर सकता है कि क है कि ये लिखा है निऊंपर परिषय नहीं यह विदान दिजेगां है है जैसे कि केंठ सेंटर लेविल हमarine राजसवा होती ही वरग करती है से अगिजुम आ चेमर्ण हमारे स्टेट है जिसे बिधान सवह विधान परिशद होती है तो बिदहन परिशद भी राजसवा के क्ाप्जिंग काम करती है उसको भी कोई भंग नहीं कर सकता नेश कोशन निम्न मेंसे कौन सवाग राज सवा के विशह में सही नहीं है पहला उप्शन इसके पास वे शक्ति हैं जो केंदर के विरुद्ध राजियों के अधिकार के रख्षा करती हैं कि सही है क्योंकि यह राज सवा राजियों कि व ह है यह धन वीद्यक में संशोधन कर सकता है यह नहीं है डिटें रा सबस्थण धन वप्षंड़ नहीं हसा अज सकता को लिए चुसार के कोड़ी चुका है यह भारत की संसत का उपरी सदन है बताया भी पर्मनेंट हाउस है तो बी आंसर इसमें सही होगा क्योंकि राज सभायन में से अधन विद्यक में संसोधन नहीं कर सकता अब कोशन पूछा कौन सा सही नहीं है तो यह सही नहीं है भारत के राश्पती कितने वर्षों के लिए पद्धारन करते हैं भारत का राश्पती पांच वर्षों के लिए पद्धारन करता है और यह कारकाल लिखा हुआ है भारत के अनुच्छेद 56 एक में सब्सक्राइब के लिए प्रोटम स्पीकर के रूप में किसे चुना गया था प्रोटम स्पीकर होता है एक टेंपरेरी स्पीकर जब तक कि इसमें स्पीकर और चुनकर अपना कार्यभार ना समाल लें उस टाइम के लिए प्रोटम मैं लब एक टेंपरेरी चौटेस टाइम पेडिट के लिए एक प्रोटेम इस्टीगकर को चुना जाता है वो थे वीरेंद्र कुमार नैस्ट कोश्चन लोक सभाके 552 सदस्यों में से कितने सदस्य राजियों का प्रतिनिज्ट करते हैं तो राज्यों का प्रतिनेजित करते हैं 530, 20 जो आते हैं वो आते हैं यूनिय टरूटरी से और दो होते हैं एंगलो एंडियन, लेकिन ये एंगलो एंडियन वला जो सिद्धान था है, वो सम्विधान के एक सो चारवे संसोधन अधिनियम, मतलब अधिनियम के मतलब होता है एक्ट, 2019 की दौरा ये रद्द कर दिया गया, अगर आपसे कुछन पूछे कौन सा बिल था ये, तो बिल था ये 126, ये है बिल, जिससे आपने सुना होगा, कि पहले बिल आता है, पर जिब पास होता तब एक्ट बन जाता है, तो एक्ट कौन सा था, 104, बिल पूछेगा, तो बिल कौन सा था, 126, और 129 का ही है, तो इक करेंट अफिर से सम्वंदित कौशन पॉलिटी का बन सकता है, नेस्ट कौशन, भारत के उपर राश्पती के रूप में न्यूक्त होने के लिए नियुन्तम आयू मापदंड क्या है, तो उपर राश्पती के लिए नियुन्तम 35 साल की आयू होनी चाहिए, ये लिखा है, अनुच्छे च्छाचट के अनुसार, कॉंस्ट्यूशन के आर्टिकल 66 में ये मापदंड रिखे हुए है, नेस्ट कॉशन, पूर्व राश्पती पिर्णम मुखर जी ने पहला लोग सभा चुनाओ किस वर्ष जीता था, ये जीता था 2004 में, जब NDA से यूपियो गोवर्मेंट बनी थी, दोचार से पहले हमारी NDA गोवर्मेंट थी, BJP की, इसको लीट कर रहे थे अटल विहारीवास पर जी, तो उसके बाद जब दोचार में बनी थी, तब ये जीते थे अपना पहला चुनाओ, भारत के राजपलों के नियुक्ति कौन करता है, तो राजपलों के नियुक्ति करते हैं, भारत के प्रेजिडेंट, ये लिखा हुआ है, आर्टिकल 155 में, आर्टिकल 155 1975 से 77 के आपातकाल के दोरान भारत के राजपती कौन थे, भारत के राजपती जो नेशनल इमेरिंसी लगी थी 1975 से 77 के मध्य, इसके राजपती कौन थे, तो राजपती थे, फक्रुदीन अली एहमद, फक्रुदीन अली एहमद साब, नेश्क कोशन, 1964 में जवाहर लाल नहरू की मिर्तियों के बाद भारत के कारकारी प्रतानमत्री कौन बने थे, बहुत इंपर्टन कोशन, तो ये बने थे, गुलजारी लाल नंदा, गुलजारी लाल नंदा, और इसके बाद बनाएगा थे, लालबाव शास्त्री जी, तो लालबाव सास्त्री जी की मिर्तियों हुई थी, उसके बाद फिर से, गुलजारी लाल नंदा सहाभी बनाएगा थे, तो जवाहर लाल नहरू और सास्त्री जी, दोनों के मिर्तियों के बाद, गुलजारी लाल तो रश्पती हैं तो रश्पती हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रशाद अगर आसे पूछे सब्से ज्यादा लंबे समय परहने वाले उपर रश्पती कौन है तो आंसर होगा राधा किश्णन राधा किश्णन यह वाइस प्रेश्डेंट है सबसे लंबे कारे कालिंगा है नेश्ट भारत के सुरच्छा बलों के सरवोच सेनापती कौन होते हैं तो यह होते हैं प्रेश्डेंट प्रेश्डेंट अफ इंडिया यह लिखा हुआ है आर्टिकल 53 अफ इंडिय इंग्स्टिशन यह समविधान के अनुच्छे त्रेपन के दिखा है कि भारत के सुरच्छा बलों के सर्वोच सिनापती राश्पती होंगे लिएट कुश्ट्ट कुश्ट्न निन में से किस देश में राश्पती परणाली की सरकार नहीं पाई जाती है तो बहुत से लोगs कंफ्यूज हो गया है इस ङ कोश्चंस में मुझे याद है है तो सरकारघ नहीं पहजाती भारत में भारत में सिस्टम कर प्रेसिडिंचील सिस्टम नहीं है यह पार्लीमेंटरी सिस्टम है मैंने इस्टाटिग में बोला पारलेमेंट क्योंकि इंडिया में आर्टिकल 74-75 की अनुसार राजसावालोगसवा है और 74-75 जो डील करती है वो परल्लेमेंटरि सिस्टम के साथ डील करती है नेस्ट कोश्चन भारत के राश्पति के पास वे ही शक्तियां और कार्य है जो किस के पास है जो पावर राश्पति के पास है वही पावर बेटन के प्रेश्डेंट के पास होते हैं बेटन के प्रेश्डेंट के पास होते हैं नेस्ट कोश्चन भारत में राज्जी का प्रमुक और सबसे उच्च अफचारिक अधिकारी कौन होता है तो यह होते हैं राश्पती, भारत में जितने भी काम किया थे, कोई भी देश में हम लोग कोई भी अग्रिमेंट करते हैं, MOU साइंड करते हैं, तो वो सब प्रेजिटेंट के नाम से करते हैं, MOU का मतलब Memorandum of Understanding, भारत में नियंत्रक और महालेखा परिच्चक कि नियुकती कौन करता है, यह करते हैं, भारत के प्रेजिडेंट, यह लिखा है, आर्टिकल, 148 में, 148 में, नेक्ट कोशन, निम्न में से किस प्रधामंत्री के कारकल तेरा दिन का रहा था, तो यह तेरा दिन के कारकल था, अटल बहरी बास्पर जी का, अब बास्पर जी अब तक तीन बार प्रधामंत्री बने हैं, और यह कारकल रहा था, 1996 में, नेक्ट कोशन, स्वतनत्रता, दिवस को, लाल के लिए पर राष्ट्री ध़ज कौन फैराता है, तो यह फैराते हैं, प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर भारत के प्रधामंत्री, नेक्ट कोशन, भारत में किस वर्ष, दो सदनों वाली प्रथम निर्वाची संसत अस्तित्र में आई थी, वदलब राज सभा लोग सभा, दोने एक साथ कब, इलेक्ट होकर आई थी, तो इस कांसर है, 1952 में, अपरेल 1952, आज के लिए बस इतने ही कोशन, कम कोशन इसलिए लाता हूं कि आप लोग डेली डेली याद कर पाया, और, शेयर कीजिए प्रीज आप लोग, शेयर नहीं कर रहा है, एक दूंसार रुक्ष से गए हैं, और लोग तब जाना चाहिए कि फेपर आने वाले लगातार स्सी का भी फेपर आने वाले हैं, यह सब लोग नोटिफिशन आगया, पीटी का, और स्सी जीडी आने वाला है, कॉंस्टेबल आने वाला है, दरोगा का नोटिशन आ चुका है, फार्म की लाश्डेट 15 जून आ तो सब लोग नोकरी लीजिए फटाफट, और टीचिंग इजाम कभी सुनाया, मैंने कुछ अट्वर नमबर के पास वेकेंसी उनकी भी आ जाएंगी, तो जाद तर लोग जाद तर लोग जो आसपास के सब को गवर्मेंट जब दलवाई है, फटाफट, जितनी वेकेंसी आ